इंडिया के दिगज बिसनस्मैन रतन टाटा का निधन हो गया है। उन्होंने मुंबई के ब्रिच केंडी हॉस्पिटल में अपनी लास सांसे ली। रतन टाटा 68 यर्स के थे। कुछ दिन पहले ही उनकी तब्यत काफी खराब चल रही थी। बुदवार की शाम उनकी तब्यत जादा बिगरने की खबर आई। जिसके कुछ घंटे बाद ही उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया। इस न्यूस के बाद पूरे देश में एक महतम सा चा गया। उनके जाने के बाद अब सोशल मीडिया पर उनकी एक लास्ट क्लिप काफी वाइरल हो रही है। रतन टाटा का जाना देश के लिए काफी बड़ा लॉस है। उनके लिए कहा जाता है कि उन्होंने खुद से पहले देश के लिए काम किया। और जिस चीज़ को वो हाथ लगाते थे वो सोना बन जाती थी। हालाकि उन्हें देश कभी नहीं बुला पाएगा और नहीं उनकी कमी पूरी कर पाएगा। ऐसे लेजन्स की इंडिया को काफी जरूरत है।